Hello friends, welcome back to my channel. तो आज आपके साथ में एक नई रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे हमने बनाया कच्चे आम और हरी चटनी के साथ में। ये हमने चावल के आटे से बनाया है और इसमें फिलिंग है आलू के मसाले की। आप इसे अपने घर पर Breakfast में बना सकते हैं। बहुत सिंपल है बनाना, टेस्ट इसका बहुत अच्छा है, ट्राई ज़रूर करना। तो चलिए इसे फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपको लेना है ये 250 ग्राम चावल का आटा, इसमें डालिएगा स्वाद अनुसार नमक और साथ में ऑयल एक बड़ा चम्मच, और ये आपको लेना है गुनगुना पानी और इसे ना फोक की हेल्प से बस आपको हल्का सा ऐसे मिक्स करते जाना है। बेसिकली आपको इसको ना हल्का सा पानी से ना गीला करना है, ज़्यादा नहीं डालना है, ध्यान रखना चावल का आटा ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब नहीं करता है, तो थोड़ा थोड़ा करके डालें। तो यहाँ पर इसमें अभी थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे, बहुत हल्का सा। तो ये इस तरीके से ना बस इतना हो जाए कि ये ना इकट्ठा होने लग जाए। तो यहाँ पर जब ये इस तरीके से हो जाएगा ना तो फिर आप इसको ढक कर रख देना कम से कम 10 मिनट के लिए। यहाँ पर आलू का मसाला बनाएंगे। तो ये हमने उबले हुए आलू लिए हैं, तो ये जितना आपको बनाना उस हिसाब से आप ले सकते हैं। और इसे ना आप मैशर से अच्छे से मैश कर देना। तो ये हो गया है। कढ़ाई में आपको लेना है 2 चम्मच ऑयल, साथ में 1 चम्मच इसमें आप डाल देना उड़द की दाल बिना छिलके वाली, और इसे ना बिल्कुल लो फ्लेम पर भून लेना हल्का सा गुलाबी होने तक। उसके बाद में राई डाल देना 1/3 स्पून, साथ में जीरा भी उतना ही आएगा इसमें। और इन चीज़ों को ना आप हल्का सा भून लेना जब तक कि राई चटकने नहीं लग जाती लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर ये भुनकर तैयार हो गया है। इसमें आप डाल देना 10 से 12 कड़ी पत्ता। और कड़ी पत्ता को ना आप यदि कट करके डालोगे ना तो उसका जो फ्लेवर होता है ना वो और अच्छे से आ जाता है। और साथ में इसमें हमने डाली है 2 हरी मिर्च, और बस इसे हल्का सा आपको मिक्स करना है। और यहाँ पर हल्का सा कलर चेंज हो जाए तो हल्दी डाल देना और मिक्स कर देना। और जो उबले हुए आलू है ना मैश किए जो रखे हैं वो हम इसमें डाल देते हैं। अच्छा, यहाँ पर ना ज़रूरी नहीं है जितना मैंने ये आलू लिए हैं उतने ही आपको ले, जितना आप अपने घर में बनाते हैं ना उसी हिसाब से चीज़ें लेना। साथ में डाल देना स्वाद अनुसार नमक, इसी के साथ में लाल मिर्च पाउडर, और यदि आपके पास में है तो चिली फ्लेक्स डाल देना, नहीं है कोई दिक्कत नहीं है स्किप कर देना। और बस चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स करना है। और जो भी आलू के बड़े-बड़े पीसेस रहते हैं ना उसे आपको मैश करना है। तो बस यहाँ पर ये अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है, भून लिया है इसे 2-3 मिनट तक। तो ये हमारी फिलिंग बनकर तैयार हो गई है। अभी हम गैस को बंद कर देते हैं और लास्ट में इसमें ऐड करेंगे आधा नींबू का रस और फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बस मिक्स कर देना इससे। तो यहाँ पर ये है तैयार। अब इसे आप अलग बर्तन में निकाल देना ठंडा होने के लिए और एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। तो इसे हम ठंडा होने देते हैं और इसे हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर जब आप इसको मिक्स करेंगे, आपको लगता है कि ये डो लूज़ है, ये सेट नहीं हो पाएगा, तो आप इसमें ज़रूरत के हिसाब से चावल का आटा ऐड करिए। और जैसे रेगुलर आटा लगता है ना, ये वैसा ही हो जाता है। हाथों पर हल्का सा ऑयल का हाथ लगाना और फिर आप इसको अच्छे से नीट कर लेना सेट होने के बाद में। चावल का आटा ना फूलता भी है, इसलिए जब आप ड्राई आटे को मिक्स करोगे ना तो थोड़ी देर के लिए उसको रखने रहने देना। यहाँ पर ये जो फिलिंग है ना, इसके आपको छोटे छोटे बॉल्स बनाने हैं, जिस साइज़ के आपको बनाने हैं ना उसी हिसाब से। तो ये बन गई है। आपको हाथों पर हल्का सा ऑयल लगाना है, इसमें से पेड़ा लेना है और ये ध्यान रखना कि ज़्यादा नहीं लेना है और इसकी जो लेयर होनी चाहिए वो थोड़ा पतली होनी चाहिए, ठीक होगी ना तो आपको इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। जिस साइड में, जैसे ये बीच साइड में रह जाता है ना जिसमें ज़्यादा डो, तो ये आपको कच्चा लग सकता है। इसीलिए जितना हो इसे पतला पतला बनाना। जिससे आप आलू के पराठे की फिलिंग भरते हो या फिर कचौरी के लिए भरते हो ना, ऐसे बनाकर इसको गोल शेप देके हल्के हाथ से प्रेस कर देना, तो इस तरीके से बन जाएगा। और ये फूलता भी है, भले ही इसमें जो आलू की फिलिंग है वो ज़्यादा हो जाए, बट ध्यान रखना जो चावल की जो लेयर है ना वो ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बस बहुत हल्के हाथ से करना। तो यहाँ पर ये हो गया है। कढ़ाई में स्टीम के लिए पानी रखेंगे, तो हमने यहाँ पर दो गिलास पानी रखा है। सेंटर में आप इस तरीके से कटोरी रखोगे ना तो ऊपर फ्लोट करेगी। तो एक काम करना, थोड़ा सा पानी डाल देना, जैसे चाहे वैसे रखें, ये बिल्कुल वैसे ही रहेगी। और उसके बाद में यहाँ पर हमने एक जाली वाली प्लेट ली है, इस पर ना हल्का सा ऑयल ग्रीस कर देना। इससे क्या होगा ना, ये चिपकेगा नहीं। और इस प्लेट को आप सेंटर में आराम से इस तरीके से रख देना और ढक देना, इसमें स्टीम होने देना। तो यहाँ पर इसमें स्टीम बनने लगी है। अब क्या करेंगे, ये एक एक करके सभी हम इसको आलू वाले बन भी बोल सकते हैं, वो रख देंगे। और बस जैसे इडली के लिए गैस को रखते हो ना, लो टू मीडियम, कम से कम पंद्रह मिनट के लिए आपको इसे पकाना है। बीच में इसको खोल कर नहीं देखना है। पंद्रह मिनट हो गए हैं, ये देखिए कितना अच्छे से फूल भी गए हैं ना। अभी क्या करना है, इसको आपको हटाना नहीं है। ये ऊपर से हल्का सा गीला लगे ना, क्योंकि सॉफ्ट होता है तो ये टूट सकता है। तो आप इस प्लेट को निकाल लेना।
और इसे ना पहले आप थोड़ा सा ठंडा होने देना, तभी ये इजीली निकल सकता है। तो यहाँ पर ये देखिए, एकदम परफेक्ट सॉफ्ट। देखिए इसमें ऑयल तो है नहीं, स्टीम से बनाया है तो आप इसे बेफिक्र होकर खा सकते हैं। के साथ में चटनी बना लेते हैं। तो ये हमने एक कच्चा आम लिया है, साथ में चार से पाँच हरी मिर्च रफली कट कर लिया है दोनों को मिक्सर जार में डाल देते हैं। इसी के साथ में स्वाद अनुसार नमक इसमें जाएगा, थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी हींग और यहाँ पर आप डाल देना इसमें पानी। बस इसे इस तरीके से पीस कर तैयार कर लेना, चटनी तैयार है। अब यहाँ पर एक पैन में आपको लेना है ऑयल, ज़्यादा नहीं, बहुत हल्का सा, और इसे ना अच्छे से इसमें कोट कर देना। फिर डाल देना थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी राई, थोड़ी थोड़ी चीज़ें लेनी है, ध्यान रखना, कड़ी पत्ता, और ये जाएगा इसमें तिल, और साथ में ये ड्राई कोकोनट, और ये है कड़ी पत्ता। हमने थोड़ा सा कड़ी पत्ता ऐसे ही डाला था, थोड़ा सा हमने कट करके डाला है इसमें। बिल्कुल लो फ्लेम पर हल्का सा गुलाबी होने तक भूनना है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, बस हल्का सा कलर चेंज हो जाए और बस मिक्स कर देना है। तो यहाँ पर ये हमारा तड़का बनकर तैयार हो गया है। और देखिए इतना ही ऑयल रखना है जितना ये ना बस आपको दिखे ना अलग से, और बस ये चीज़ें भुन जाए बस। तो ये हो गया है। अब एक एक करके सारे बन आप इसमें रख देना। ये एकदम परफेक्ट दिख रहे हैं ना, दिखने में जैसे अच्छे लग रहे हैं ना, खाने में भी बहुत टेस्टी बनते हैं। और बस आप इसको वैसे चलाने की जगह इस तरीके से कर दोगे ना तो अच्छे से जो भी हमने मसाला बनाया है ना इसका तड़का, वो इस पर अच्छे से कोट हो जाएगा। तो यहाँ पर ये हो गया है। लास्ट में डाल देंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। गैस को हमने बंद कर दिया क्योंकि इसे कुछ भूनने की ज़रूरत नहीं होती है। बस ये जो हमने बनाया है अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर ये स्टफ़ बन आप इसे जो भी अपनी पसंद से नाम देना चाहें दे सकते हैं, ट्राई ज़रूर करना। तो यहाँ हम इसे सर्व करेंगे आम और हरी मिर्च की चटनी के साथ। एकदम चटपटी खट्टी बहुत अच्छी लगती है। मैं आपको इसे कट करके दिखा देती हूँ इसके अंदर की फिलिंग। तो यहाँ पर ना एक चीज़ ध्यान रखना, इसकी जो बाहर आटे की जो लेयर है चावल वाले की, जितनी पतली होगी उतना ही अच्छा ही आपको लगेगा, उतना ही टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पर ये हमारे बन बन कर तैयार हो गए हैं। तो यदि आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करना ना भूलें, इसे अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना, कमेंट करके बताना आपको कैसी लगी। Thank you.